हेलो नमसकार पूरूटू उसे नेःमर अगुस कर सकते हैं, तो आज हम बताते हैं कि नारिय होता है, जो उसे हम अक्तर तोड़ना होता है तो बहुत तकलीफ होती, उसे तोड़ते हैं और उसे अंदर से उसका पल्थ निकालते हैं, तो कई बार नाइस आप पे लग जाते, काफी हाड होता है, तो उसे किस तरह इजीली हम निकाल सकते हैं, उसका जो ब्लैक पार्ट है, उसे भी हमादब कर सकते हैं, तो यह हम आपको बताएंगे आज की विडियो में. हमने गैस को ओन कर दिया है, हुप कर चड़ा दिया है, अब इसमें करीबन दो ग्लास, इतना दो बड़े ग्लास इतना पानी डाल देजी, इतना पानी होके जिसमें हमारा नारियल आराम से दूब जाएंगे, तो इस तरह से हमने यह नारियल लिये, आप देख सकते हैं, तो इ इतना पानी सफिशन्ट है, अब हमने क्या करना है, कूकर को बंद करके, इससे 2-3 सीर्टियां लगाने के लिए शोड़ देना है, अब आप इससे ठंडा होने के लिए रख देतें, 5 मिनिट के लिए, इसकी पूरी तरह से हावा निकल गई है, और यह सेट हो गया, आप यह चलते हैं, और हम क्या करें, यह नारियल को 5 मिनिट तक ऐसे खुला रखते हैं, चाहिए तो आप पंकावान कर सकते हैं, फ्रोड़ ठंडा होने के लिए, देखिए यह धंडा हो चुका है पानी भी, अब हम इससे निकालते हैं बाहर, अब आप देखिए यह अल्रेडी प्र तरह से बड़ी आसानी से अलग कर लिया है, अब हम इससे पूरा निकालते हैं और इसका चिलका भी बड़ी आसानी से निकाल जाएगा, आपको हम दिखाते हैं, देखिए नारियल का जो चिलका है वो भी साथ-साथ उतर गया है, और जो थोड़ा बच गया है, उसे हम नाइ चिलका पल, जो जिस नारियल पर हमने बॉइल किया था, चिलका निकालके फिर कद्दूकस किया था, आप देख सकते हैं, इसके द्वारा आप मोदग बना सकते हैं, या किसी तरह की मिठाई है, लड़ू है, उसमें यूज़ कर सकते हैं, तो यह बहुत ही आसान है, थोड़ भझे लिल्का किसी injection का अवार, बहुत हमने ही आपता है, इसके दो यह बहुत है, उसमेहनें सकती हैं, प्हुत हैं, यह ह tätä बग़ुत पलदाज़ कि द mama Teumm मोदब ऑल, यह हुत हैं, चुत हैं, यह हैं, बहुत हैं, दो जो ए to बहुत हैं, τη एक virgin दAY किमें बाद चेज़ुत